नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ये जो नया साल है, साल 2022, वो हमारे सब लोगों के लिए कैसा जाएगा। जब हम सब लोगों की बात करते हैं, विश्व समाज की बात करते हैं, विश्व पटल की बात करते हैं, तो हमें काल पुरुष की जन्म कुंडली को आधार मानना पड़ता है। काल पुरुष की जन्म कुंडली का तात्पर्य है मेष लगन की जन्म कुंडली, यानी कि मेष लगन की जन्म कुंडली में जो भी योग बनेंगे, जो दोष बनेंगे, जो ग्रहों के गोचर होंगे, उनके अनुकूल ये वर्ष जो है वो हमारे लिए प्राय कर सभी लोगों के लिए एक जैसा होने का योग आता है। वैसे तो एक जैसा हो नहीं सकता, क्योंकि हर व्यक्ति के पास एक जन्म कुंडली है और हर व्यक्ति का अलग अलग काम है और हर व्यक्ति के अलग अलग आयु है, उसके अकॉर्डिंग उसके जो है वो कर्तव्य होते हैं। लेकिन फिर भी जैसे कि कोरोना आ जाता है, समाज में जो है वो महंगाई बढ़ जाती है, कई बार जो है अच्छे लाभ होते हैं, कई बार अच्छी फसलें होती है, वो किस कारण होती है कि सभी लोग एक तरह से थोड़े बहुत, यानी कि हम ये माने कि अनुपातित लोग जो हैं वो खुश होते हैं या नुकसान में जाते हैं, वो बताती है आपकी काल पुरुष की जन्म कुंडली। तो इस साल की जो शुरुआत है, यानी कि जो 1 जनवरी, वहां पे काल पुरुष की जन्म कुंडली में काल सर्प दोष बन रहा है, यानी कि कुलिक नाम का काल सर्प दोष बन रहा है। राहु और केतु के मध्य सारे ग्रह आ गए हैं। तो यहाँ पे ये जो दोष है ये काफी अच्छा दोष नहीं है, ये बहुत बुरा है। इसमें हेल्थ से संबंधित प्रॉब्लम आने के योग बनते हैं। जब हम गोचर की बात करते हैं, जब हम पूरे के पूरे वर्ष की गोचर की बात करते हैं, तो हमें बड़े जो ग्रह गोचर करने वाले जैसे राहु, केतु, शनि और गुरु, यहाँ पे गुरु जो है वो वृद्धि करने वाला ग्रह है और बाकी जो छोटे छोटे चलने वाले ग्रह हैं वो तो चलते रहते हैं, उनके कारण हम जो है वो वर्ष बल का फलादेश जो है नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ पे राहु, केतु और शनि और गुरु, इनके माध्यम से हम फलादेश कर सकते हैं। तो गुरु इस इस साल, यानी कि पिछले साल 2021 की हम बात करें तो 20 नवंबर 2021 को जो है वो गुरु कुंभ राशि में प्रवेश कर गया था। तो इसका तात्पर्य है कि यहाँ पे इस साल 2022 में लाभ के योग बनेंगे, पूरे वर्ष भर लोगों को लाभ रहेगा, बहुत ही अच्छा लाभ रहेगा, यानी कि नए नए आयाम मिलेंगे, नए नए लाभ होंगे। हाँ, ये साल हेल्थ की दृष्टि से थोड़ा सा अशुभ जरूर जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कुलिक नाम का काल सर्प दोष बनता है जो हेल्थ के डिजीज के लिए ही महत्वपूर्ण रूप से माना जाता है। लेकिन गुरु का लाभ घर में जाना, यानी कि एक तरह से शरीर की रिकवरी भाव में जाना, तो लोगों को लाभ मिलेगा, जल्दी से जल्दी दवाई लगेगी और दवाई में लाभ भी होगा। साथ में गुरु की जो दृष्टियां हैं, यहाँ पे गुरु का जो है वो राशि परिवर्तन भी होगा, गुरु यहाँ से वक्रीय भी चलेगा, लेकिन गुरु का जो मेन जो प्रभाव है वो कुंभ राशि लाभ घर पे ही रहेगा। तो इसका तात्पर्य है कि हम यहाँ पे गुरु को लाभ घर में ही जो है वो अंकित समझ के इसका परिणाम निकालें। यहाँ पे गुरु की जो दृष्टियां हैं, तीन दृष्टियां होती है, पांचवी, सातवीं और नवीं दृष्टि। तो पांचवी दृष्टि के द्वारा गुरु जो है वो तीसरे घर को देखता है, जो हमारा कम्युनिकेशन है, हमारी ट्रेडिंग है, हमारे अंदर पैदा होने वाले नए नए विचार हैं, साथ में हमारा मनोबल है और पराक्रम है। तो हम अपने पराक्रम मनोबल के द्वारा, मजबूत मनोबल के द्वारा नए नए व्यापार की नई नई नौकरियों की कोशिश करेंगे, जहां पे हम अत्यधिक लाभ कमाएंगे। साथ में गुरु की एक दृष्टि जो है वो पांचवें घर पे आती है, तो हमारी यहाँ पे वृद्धि करती है हमारी गुणवत्ता के ऊपर। तो हम अगर गुणवान होंगे तो गुणवत्ता को जो हमारी बढ़ेगी तो हमें नए नए व्यापार मिलेंगे, नए नए काम मिलेंगे, उससे हमें अधिक से अधिक लाभ होगा। एक दृष्टि सप्तम घर पे आ रही है गुरु की, उसके कारण हमारे व्यवसाय को अत्यधिक लाभ होगा, हमारे विवाह से संबंधित लाभ होगा, हमारा जो कम्युनिकेशन स्किल्स है वो बढ़ेगा, हमारा जो मार्केटिंग बिजनेस कम्युनिकेशन है वो बढ़ेगा, जिससे कि हमें अत्यधिक लाभ होंगे। तो गुरु का यहाँ पे गोचर इस पूरे साल में होने वाली कई सारी अशुभ और शुभ घटनाओं को मेंटेन करेगा। इसका तात्पर्य क्या है कि आपको यहाँ पे समझना है कि गुरु इस साल के लिए एक संजीवनी है जो हमें लाभ देगा। अब गुरु के अलावा बाकी जो ग्रह जैसे राहु और केतु, तो इस साल में इन दोनों ग्रहों का एक बहुत बड़ा ही गोचर होने वाला है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मार्च 17 मार्च 2022 को राहु और केतु जो है वो राशि परिवर्तन करेंगे। राहु मेष राशि में आएगा और केतु जो है वो तुला राशि में आ जाएंगे। यानी इन दोनों का जो राशि परिवर्तन होगा वो थोड़ा सा अशुभ होगा, क्योंकि काल पुरुष जन्म कुंडली के अंदर जो है वो लग्न भाव में राहु आएगा, यानी कि जातक को शरीर के ऊपर आ जाएगा तो थोड़ी बीमारी देगा। और अभी जो साल की शुरुआत है वो कुलिक नाम के काल सर्प दोष से हुई है, तो हम ये कह सकते हैं कि राहु थोड़ा सा परेशान करने वाला है। तो सभी लोगों को राहु से संबंधित कुछ उपाय जरूर करने चाहिए, जिसमें राहु के बहुत सारे उपाय होते हैं, जिसमें बीज मंत्र सबसे सर्वश्रेष्ठ रहता है, उनके उपाय करें, भगवान शिव की पूजा करें तो आपको लाभ रहेगा। इसमें क्या है कि राहु लग्न में आएगा तो जातक के मस्तिष्क में, जातकों के मन में नए नए इल्यूजन पैदा करेगा, जैसे कि शेयर बाजार से पैसा कमा लें, जैसे कि आपके जुए सट्टे लॉटरी से पैसा कमा लें, क्रिकेट में पैसा कमा लें, सट्टे से पैसा कमा लें, तो ये सारे जो इल्यूजनर है वो राहु पैदा करेगा। तो यहाँ पे आपको ये समझना है कि आपके मन मस्तिष्क पे जो है वो राहु भारी ना हो, इसलिए आप जो है वो अपने गले में एक चौकोर चांदी का टुकड़ा पहन के जरूर रखें, जिससे कि आपको लाभ रहे और राहु के दान करते रहे। और किसी भी व्यक्ति को, आपके जो भी मित्र हैं या कोई भी आपके साथ में है, उसको नशीले पदार्थ का अपनी तरफ से कोई भी सेवन न कराएं। अगर आप इस तरह का कोई भी अपने दोस्तों को साथ नशीले पदार्थ का सेवन करते हो या उनको अपने पैसे से कराते हो तो आपके लिए बहुत नुकसान हो सकता है। इस साल में राहु लग्न में आ रहा है तो सभी लोगों के लिए, एक मानव जाति के लिए ही थोड़ा सा नुकसान है। तो इस साल में अगर कोरोना की लहर आती है, जैसे कि मार्च के महीने में जैसे ही राहु मेष राशि में गोचर करेगा तो कोरोना की बहुत ही तकलीफदायक लहर आने के योग बनते हैं, जो हमें काफी परेशान कर सकते हैं।
साथ में केतु जो है वो सप्तम घर में आएगा, तो केतु जो सप्तम घर में आएगा तो यानी कि क्या कर सकता है, वैवाहिक जीवनों में ज्यादातर लोगों के वैवाहिक जीवनों पे बुरा असर डाल सकता है, क्योंकि राहु लग्न में है तो इसका मतलब क्या है कि नए नए विचार पैदा होंगे। उसमें बहुत सारे ऐसे विचार भी होते हैं जैसे कि भाई घर के बाहर आदमी जो है वो गलत कार्य करे, किसी भी अलग लोगों के साथ करे, तो उस हिसाब से केतु वहां पे क्या करेगा, सेपरेशन का कारक बना देगा, अलग होना। सब कुछ अच्छा चल रहा है, जातक छोड़ के चला जाएगा। जैसे बहुत अच्छा व्यापार चल रहा है उसको छोड़ देगा कि नहीं मुझे नहीं करना, छोड़ दीजिए, नया कुछ करेंगे। अच्छी वैवाहिक जीवन चल रहा है, अपने आप ही कहीं और फंस के जो है वो अपना सामाजिक हानि करा लेगा, मानसिक हानि करा लेगा, क्योंकि वहां पे केतु सप्तम घर में आ रहा है। तो केतु और राहु के उपाय करने से इस साल में हम अपने अपने व्यवसाय को और अपने पूरे के पूरे शरीर को बचा सकते हैं। तो हमें राहु केतु के सम्मिलित उपाय करने चाहिए जिससे कि हमें लाभ मिले। इसमें सबसे बढ़िया है कि जो गली के जो आवारा कुत्ते हैं उनके ऊपर जो है आप दान पुण्य करें, जैसे रोटी खिलाना, आटे का हलवा खिलाना, ये सब चीजें बहुत अच्छी लाभदायक चीजें हमें नजर आती है। दूसरा क्या है, इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण ग्रह है वो है शनि। शनि इस जन्म कुंडली में यानी कि काल पुरुष की जन्म कुंडली के अंदर 10वें घर में यानी कि मकर राशि में गोचर किया हुआ है। इस पूरे के पूरे इन 3 सालों में जब से शनि ने यहाँ पे गोचर किया है, जब से कोरोना चल रहा है, तो लोगों की आर्थिक स्थितियां टूटी है, सब कुछ हुआ है, लेकिन फिर भी इसने बना के रखी है। दुनिया भर की महंगाई हो गई फिर भी, क्योंकि शनि जो है वो ससा नाम का पंच महापुरुष योग बना के बैठा है आपके पूरे समाज के कर्म भाव के ऊपर, यानी कि लोगों की नौकरियां जाती है, नहीं लग जाती है, कैसे भी करके उनके खर्चे भी चल रहे हैं, हर चीजें मेंटेन हो रही है। किस वजह से? क्योंकि शनि जो है वो कर्म को, 10वें भाव को जो है मैनेजमेंट करके बैठा है, इसीलिए तो आपको यहाँ पे इस भाव को समझना है। शनि हमारे को बहुत ही मजबूती दे रहा है, हमारे खर्चों को जो है मेंटेन कर रहा है, वो किसी भी तरीके से हो, चाहे हम उधार ले रहे हैं, कोई सपोर्ट कर रहा है, पारिवारिक स्थितियों के द्वारा हम किसी भी तरह से इसको जो है वो निकाल रहे हैं। ये जो हमारा समय निकल रहा है ना पिछले 2 सालों से कोरोना के समय में, वो उसका सबसे मेन बड़ा कारण है ये शनि का दसम घर में होना। ये आपके लिए लाभदायक है। शनि यहाँ पे वक्रीय गोचर भी करेगा, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि 29 मई के लगभग जो शनि है वो कुंभ राशि में जाएगा, कुंभ राशि से वापस भी आएगा, लेकिन यहाँ पे शनि का प्रभाव बना रहेगा। तो हम इस साल में ये कह सकते हैं कि शनि और गुरु के अच्छे गोचर की वजह से हम ये साल आराम से पूर्ण रूप से निकाल सकते हैं। सिर्फ हमें हेल्थ में और कोई भी हमसे गलत काम ना हो जाए, जैसे हम अपनी प्रॉपर्टी को ना फंसा ले जुए सट्टे लॉटरी के चक्कर में, हम अपने शरीर पे कोई ना कोई बीमारी के चक्कर में लापरवाही करके उसमें ना फंस जाए, या फिर जो है हम अपने व्यापार में या या फिर हमारी जो वैवाहिक जीवन है उसमें कोई ना कोई तनाव पैदा ना कर ले। तो ये हमें यहाँ पे ध्यान रखना राहु और केतु के द्वारा। बाकी शनि बहुत मजबूती दे रहा है और गुरु भी यहाँ पे मजबूती दे रहा है, तो ये साल हमारा अच्छा निकलेगा, इसमें कोई दोहराए नहीं है। और हम कामना करते हैं कि ईश्वर की कृपा से सभी लोगों का ये साल अच्छा निकले। लेकिन राहु और केतु ने यहाँ पे थोड़ा सा जो एक काल सर्प दोष बनाया है साल की शुरुआत में ही, उसको आपको देखना है और उससे संबंधित आपको उपाय करते रहने हैं। दोनों के बीच मंत्रों का जाप करते रहना है तो आपको लाभ रहेगा। तो ये साल जो है वो सावधानी पूर्वक निकालने का, खास करके हेल्थ की दृष्टि से आपके और वैवाहिक जीवन की दृष्टि से और व्यापारिक दृष्टि से भी। बाकी जो चीजें हैं वो धीरे धीरे चलती रहती है, तो आप उसमें ध्यान दीजिए। तो ये साल आपके लिए अच्छा जाए, ये हमारी कामना है। तो आज का ये जो वीडियो था rashifal 2022 का और सारे लोगों के लिए किस तरह का परिणाम था, तो आपने देखा, आपको कैसा लगा जरूर बताएं। अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।